Today in this video we will discuss about the mechanism of action of the anti-diabetic drugs. तो anti-diabetic drugs की मैकेनिज्म जानने से पहले हम बात करेंगे कि Diabetes mellitus में एक्चुअली होता क्या है। तो इसमें होता क्या है, जो ब्लड ग्लूकोज लेवल है बॉडी में वो बढ़ जाता है, ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है बॉडी में, तो इसके लिए हम Anti diabetic drugs कर देते हैं जो क्या करता है, ब्लड ग्लूकोज लेवल जो बढ़ा हुआ है उसे वो रिड्यूस करता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो दिस इज इंटेस्टाइनल ल्यूमेन। तो हम कोई भी कार्बोहाइड्रेट लेते हैं या कोई भी ग्लूकोज या फिर uh, जिसमें ग्लूकोज ज़्यादा है या फिर कोई भी स्वीट्स लेते हैं तो क्या होता है, ये बॉडी में आएगा, इंटेस्टाइनल ल्यूमेन में आता है, या तो ग्लूकोज की फॉर्म में आएगा या तो स्टार्च और डाइसेक्राइड के फॉर्म में आएगा। तो जो ग्लूकोज की फॉर्म में आता है वो डायरेक्टली एब्जॉर्ब हो जाता है ये एपिथेलियल सेल में और ये चला जाता है हमारे सर्कुलेशन में। और जो स्टार्च और डाइसेक्राइड्स के फॉर्म में आते हैं ये पहले alpha glucosidase के प्रेजेंस में ग्लूकोज में टूटते हैं एंड then ये एपिथेलियल सेल्स में जाके एब्जॉर्ब होते हैं, देन सर्कुलेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। जब ये एपिथेलियल सेल में ग्लूकोज एब्जॉर्ब हो गया देन यहाँ से एक सिक्रीट होता है protein that is GLP one and then GLP one ये देन ये GLP-1 जाता है, ये पेनक्रियाज की सेल है, यहाँ पे ये बीटा सेल्स हैं और ये beta islets of Langerhans pancreas की जो सेल्स हैं इन पे जो रिसेप्टर प्रेजेंट है, यहाँ ये GLP-1 जाता है और GLP-1 रिसेप्टर को एक्टिवेट करता है। जब ये एक्टिवेट करता है तो यहाँ से रिलीज होता है इंसुलिन एंड साथ में होता है अमाइलिन। अब होता क्या है कि अगर मानो कि आप ग्लूकोज लिए जा रहे हो लिए जा रहे हो तो सिस्टेमिक सर्कुलेशन में क्या होगा, ग्लूकोज का जो लेवल होगा वो बढ़ जाएगा। देन जब ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा तो ये क्या करेगा, जाएगा और जो बीटा सेल्स पे एक और रिसेप्टर प्रेजेंट होता है ग्लूट टू रिसेप्टर, इसको जाके ये एक्टिवेट करेगा। देन ये एक्टिवेट करेगा तो क्या होगा, एटीपी बढ़ेगा। तो जो हमारे Anti diabetic drugs क्या होते हैं, क्या करते हैं, यहाँ पे जो एटीपी सेंसिटिव पोटेशियम चैनल है उसको ब्लॉक कर देते हैं, जिससे जो अंदर क्या होता है कैल्शियम का लेवल बढ़ जाता है डीपोलराइजेशन की वजह से, और देन यहाँ से रिलीज होती है इंसुलिन। उसका लेवल तो बॉडी में बढ़ गया है तो ये क्या करता है, ये जो सेल है ये सेल फैट की सेल है, तो यहाँ पे ये जाता है, यहाँ से फैट की सेल में प्रेजेंट रहता है ग्लूट फोर रिसेप्टर, तो ग्लूट फोर रिसेप्टर को एक्टिवेट करता है, लेकिन उसको एक्टिवेट करने के लिए यहाँ इंसुलिन का प्रेजेंट होना जरूरी होता है। तो क्या होता है, ग्लूट फोर सेल को एक्टिवेट करता है, ग्लूट फोर सेल क्या करता है, जो ग्लूकोज रहते हैं उनको अपने फैट में या फिर एडिपोज टिश्यू में उसको वो स्टोर कर लेता है। देन क्या होता है, जो ग्लूकोज यहाँ जाता है किडनी में, किडनी में क्या होता है, इसका रीएब्जॉर्प्शन होता है। तो इन द प्रेजेंस ऑफ ये किस रिसेप्टर पे वर्क करता है, S G L T two receptor. बात करें तो हमारा मेन पर्पस क्या है कि इंसुलिन को रिलीज कराना। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो ग्लूकोज और स्टार्च और जो डाइसेक्राइड है, यहाँ पे जो alpha glucosidase के प्रेजेंस में हेयर Alpha glucosidase के प्रेजेंस में जो ग्लूकोज में ये कन्वर्ट हो रहा है, अगर हम यहाँ पे अल्फा ग्लूकोसिडेज इनहिबिटर्स दे देते हैं तो ये क्या करता है कि ये ग्लूकोज में कन्वर्ट नहीं करेगा। देन जब ग्लूकोज में कन्वर्ट नहीं करेगा तो जो अमाउंट होगा ग्लूकोज का वो एपिथेलियल सेल में नहीं जाएगा, देन एब्जॉर्ब नहीं होगा सर्कुलेशन में, तो जो ग्लूकोज की मात्रा है हमारे बॉडी में वो कम हो जाएगी। देन क्या होगा, यहाँ से सिक्रीट होगा G L P one protein, then ये एक्टिवेट करेगा और ये एक्टिवेट करेगा, देन इंसुलिन और अमाइलिन रिलीज होगा साथ में। यहाँ क्या होगा, जब ब्लड ग्लूकोज का लेवल हाई हो जाएगा तो ये जाएगा ग्लूट टू आर रिसेप्टर को एक्टिवेट करेगा, देन यहाँ से भी हमें इंसुलिन मिल जाएगा। यहाँ क्या होता है कि जब बॉडी में ग्लूकोज का मात्रा ज्यादा हो जाता है देन ये एक्टिवेट करता है फैट सेल में प्रेजेंट ग्लूट फोर रिसेप्टर को, और देन ये क्या करता है कि जितने भी एक्सेस ग्लूकोज है वो इंसुलिन के प्रेजेंस में एडिपोज टिश्यू या फिर फैट सेल में इसको रिस्टोर कर लेता है। और कुछ अदर सोर्स भी होते हैं लाइक ये S G S G L two R receptor, ये क्या करते हैं, ये जो है किडनी में जाएंगे, फिल्टर्ड हो जाते हैं, ग्लूकोज में रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं by S G L T two R receptor. ये है हमारा पेनक्रियास, ठीक, pancreas beta cells, islets of Langerhans beta cell. यहाँ रिसेप्टर होते हैं दो, one is G L P one receptor and GLUT two receptor. इन्हीं दो रिसेप्टर का यहाँ पे मेजर रोल होता है। पहला हम देखते हैं इंटेस्टाइनल ल्यूमन में, which is this intestinal lumen. तो इसमें क्या है कि glucose and starch and disaccharide. तो जो ग्लूकोज है वो डायरेक्टली एब्जॉर्ब हो जाता है सर्कुलेशन में, बट जो स्टार्च और डाइसेक्राइड होता है वो अल्फा ग्लूकोसिडेज के प्रेजेंस में ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, देन ये एब्जॉर्ब होता है सर्कुलेशन में। जो हमारा ग्लूकोज है वो इंटेस्टाइनल एपिथेलियल सेल्स में जाता है, वहां जाके जी एल पी वन का रिलीज जो है उसको इंक्रीज करता है और डी पी पी फोर की प्रेजेंस में ये मेटाबोलाइज हो जाता है प्लाज्मा में। ये जो है इसकी नॉर्मल फिजियोलॉजी है, ओके। देन क्या होता है, insulin secretion by the GLUT two R receptor in the pancreas. तो after post prandial period means कि खाना खाने के बाद जब ग्लूकोज का कंसंट्रेशन बॉडी में बढ़ेगा तो ये क्या करेगा, ग्लूट टू आर रिसेप्टर जो प्रेजेंट है पेनक्रियाज के सेल्स पे, सेल्स पे, बीटा सेल्स पे, तो उनको भी सेंस करेगा, जिससे क्या होगा, ग्लूट टू आर रिसेप्टर जो है फैसिलिटेड ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट के थ्रू जो ग्लूकोज है मूव करने लगेगा high concentration to low concentration, means कि फ्रॉम प्लाज्मा से सेल में, सेल की तरफ मूव करने लगेगा। और ये डिपेंड करेगा कि सेल में ग्लूकोज कितने अमाउंट में प्रेजेंट है। Then ATP sensitive potassium channel जो है उसको हम ब्लॉक कर देंगे, जिससे क्या हो गया, पोटेशियम सॉरी कैल्शियम चैनल जो है वो सेल में बढ़ने लगेगा, डीपोलराइजेशन होगा और then release insulin, insulin release होने लगेगा। कुछ अदर सोर्सेज भी होते हैं जस्ट लाइक ग्लाइकोजिनोलाइसिस और द ग्लूकोनियोजेनेसिस। ग्लाइकोजिनो सॉरी ग्लाइकोजिनोलाइसिस मीन्स की ग्लाइकोजन का टूटना एंड ग्लूकोनियोजेनेसिस मीन्स की ग्लूकोज का नया फॉर्मेशन होना। And second one is in kidney PCT, यहाँ जो हम लोग ने देखा था S G L T two receptor में।
Here this one. तो इसमें क्या होगा, किडनी में ये फिल्टर्ड होगा ग्लूकोज एंड रीएब्जॉर्ब हो जाएगा by S G L T two receptor. अगर हम ड्रग्स की अब बात करते हैं, anti diabetic drugs for the treatment of diabetes mellitus, तो फर्स्ट ड्रग हम बात करेंगे alpha glucosidase inhibitors की। तो इसका MECHANISM OF ACTION क्या होगा, ये क्या करेगा, ब्लॉक कर देगा अल्फा, इस ये जो है alpha glucosidase, इसको ये क्या करेगा, इनहिबिट कर देगा। Then inhibit करेगा तो क्या होगा, जो स्टार्च और डाइसेक्राइड है वो ग्लूकोज में नहीं टूटेंगे। बट इसका एक साइड इफेक्ट है, जब स्टार्च और डाइसेक्राइड नहीं टूटेंगे ग्लूकोज में, then ये कोलोन में चले जाएंगे, then bacteria इस पर फीड करेंगे and then generate gas and that cause flatulence. And इसका मेनली यूज हम करते हैं पोस्ट प्रैंडियल हाइपरग्लाइसेमिया में, mainly in type 2 diabetes mellitus. Category की ड्रग की बात करें तो G L P one related drugs, तो पहला आता है G L P one receptor agonist. तो ये क्या करेंगे, ये जो जी एल पी वन है इसको ये एक्टिवेट करेगा, जितना एक्टिवेट करेगा इंसुलिन रिलीज होगा। या तो क्या करेगा, ये जो डी पी पी फोर है जो प्लाज्मा में जाके मेटाबोलाइज्ड हो जा रहा है, इसको ये ब्लॉक कर देगा। जब ब्लॉक करेगा तो ये जी एल पी जो है ये स्टिमुलेट होगा और इसके स्टिमुलेट्स होने से ये इंसुलिन यहाँ रिलीज होगा। इसको भी हम mainly type 2, Diabetes mellitus में यूज करते हैं। साइड इफेक्ट इसका क्या है, पैनक्रियाटाइटिस। पैनक्रियाटाइटिस क्यों है, क्योंकि ये बार बार स्टिमुलेट कर रहा है, पैनक्रियाज को बार बार छेड़ रहा है, तो क्या होगा जिससे कि पैनक्रियाज में इन्फ्लेमेशन होने लगेंगे। सो साइड इफेक्ट इसका जो मेनली आता है पैनक्रियाटाइटिस आता है, साथ में नोजिया, वोमिटिंग और the weight loss. Glycemic agents की बात करें तो ये क्या करता है, मेनली जो एटीपी सेंसिटिव पोटेशियम चैनल है इसको ब्लॉक कर देता है, जिससे इंसुलिन रिलीज होने लगता है। इसका मेनली जो MECHANISM OF ACTION यही है। इसको भी हम यूज करते हैं mainly type 2 diabetes mellitus में। अगर इंसुलिन के रेजिस्टेंस को ये कम भी करता है, कौन, oral hypoglycemic agent. Mechanism of action है, ये मेनली एक्ट करता है इंसुलिन रिसेप्टर पे। और तीसरा और इसका एक काम है, ये क्या करता है, जो हिपैटिक ग्लूकोज का प्रोडक्शन हो रहा है उसको भी कम कर देता है, यानी कि जो ग्लूकोनियोजेनेसिस हो रही है लीवर में उसको ब्लॉक कर देगा। जब ब्लॉक कर देगा ग्लूकोज ज्यादा अमाउंट में रिलीज नहीं होगा और फिर उससे क्या होगा, ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है वो कम हो जाएगा। इसको, इन सबको हम मेनली यूज करते हैं टाइप 2 Diabetes mellitus. अगर हम ओरल Anti diabetic drugs की बात करें तो first category is enhance insulin secretion, means की इंसुलिन के सिक्रेशन को इनहेंस कर रहा है। इसमें दो कैटेगरी आती है, first one is K ATP channel blockers and second one is D P P four inhibitors. तो इसमें क्या होता है कि ये जो एटीपी सेंसिटिव पोटेशियम चैनल है उसको ये ब्लॉक कर रहा था, then वहां से इंसुलिन रिलीज हो रहा था। इसमें दो आती हैं, sulphonyl ureas and the meglitinide. तो सल्फोनिल यूरियाज में कुछ ड्रग्स है, टॉलब्यूटामाइड, ग्लिबेनक्लामाइड, ग्लिपिजाइड।
और भी हैं। और सेकेंड में है मैग्लिटिनाइड, जैसे कि repaglinide and the nateglinide. Second आता है ओवरकम इंसुलिन रेजिस्टेंस। ये जो मेनली है एक्ट करता है इंसुलिन के रिसेप्टर पे। इसमें दो ड्रग आती हैं, इसमें भी कैटेगरी दो कैटेगरी है। पहला है बायाग्यूनाइड, इसमें एक आती है जो बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है, that one is metformin, and जो सेकेंड है that is पायाग्लिटाजोन। जो थर्ड आती है वो है रिटार्ड कार्बोहाइड्रेट एब्जॉर्प्शन। ये क्या करता है, इसमें आता है एक ड्रग अल्फा ग्लूकोसिडेज इनहिबिटर्स। ये क्या कर रहा था, कहाँ पे ये था, जहां स्टार्च और डाइसेक्राइड जो हम ले रहे थे इंटेस्टाइनल ल्यूमन में आ रहा था और अल्फा ग्लूकोसिडेज की प्रेजेंस में ग्लूकोज में कन्वर्ट हो रहा था, हम ये ड्रग देते हैं जिससे वो क्या करता है, अल्फा ग्लूकोसिडेज को इनहिबिट कर देता है और वहां से जी एल पी वन जो है एक्टिवेट हो जाता है, then वहां इंसुलिन रिलीज होता है। इसमें तीन ड्रग आती हैं, कार्बोज, मिग्लिटोल, वोग्लिबोज। कुछ मिसलेनियस ड्रग्स भी हैं जैसे कि S G L T two inhibitor जो हम बात किए थे, P C T that is the part of kidney में जहां रीअब्जॉर्प्शन हो रहा था उसको ये इनहिबिट करता है। और यहाँ ये dopamine D two agonist that is bromocriptine.